Hi everyone, आज की वीडियो में हम एक sexual topic के उपर आप से बात करने वाली हूँ, कुछ concept है, कुछ feeling है, कुछ experience है जो बहुत सारे patient से बात करने के बाद मैंने realize किये हैं, तो वो मैं आपके साथ यहाँ पर share करने वाली हूँ, I hope आपको इस वीडियो पसंद आए, like, share, subscribe, आपको बता ही ह आप कर सकते हैं, सारी चीज़ available है, तो करना, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहते हूँ, देखे, sex एक normal phenomenon है, दुनिया का हर जीव, चाहिए सुवर है, कदा है, कुटा है, शेर है, हाथी है, घोडा है, इंसान है, कोई भी जीव, दुनिया में जितने भी जीव है, हर जीव sex करता है, ठीक है, यह एक basic phenomenon है, जैसे इंसान खाना खाता है, सुसु पटी जाते हैं, जिस तरीके से हम हसते हैं, गाते हैं, रोते हैं, emotional नालग लग प्रकार के feel करते हैं, ठीक, उसी प्रकार से एक sexual phenomenon है, और यह इंसानों में limited नहीं है, दुनिया का हर जीव sex करता ही करता है अब मेरे सवाल आप से यह है, कि अगर आप अपने आसपास के सारे जीवों को देखें, उनकी sexual energy को देखें, और इंसानों के दिमाग में जो sexual thought रहते हैं, उन तोनों को compare करेंगे, तो आप क्या महसूस करते हैं? इसका answer सोचिए अपने दिमाग में, आसपास के जो जीव हैं क्या उनके दिमाग में भी sexual thought उतने ही आते हैं, जितने इंसानों के दिमाग में जादा आते हैं? मेरे ख्याल से इसका answer होगा नहीं, जैसे जानवरों में क्या होता है न, वो हमेशा sexually active नहीं रहते हैं, साल में एक बारिया जादा से यादा दो बार heat का season आता है, जिसमें वो sexually active होते हैं, body के अंदर hormones निकलना चालू होते हैं और वो sex करने की इक्षा उनके बन में पैदा होती है, और वो उतना ही सहज भाव से होता है, जितना बाकी सारी चीज़ों होती हैं, जैसे खाने पीने के उनको इक्षा होती है, ठीक उसी प्रिकार से साल में एक बार या दो उनको sex करने की इक्षा पैदा होती है, आप अपने आसपास के जानवरों में इस चीज़ देख सकते हैं, खास तोर से बहुत easy देख सकते हैं street dog में, लेकिं इनसानों के साथ क्या होता है, खास तोर से, इनसानों में mil की बात करूँगी, खास तोर से, क्या होता है कि sex की धार कोई literature हो, कोई पुराना साहित हो, कुछ भी हो, लिएकि उसमें sex या sex से related जो भावनाएं होती हैं, बहुत जादा रहती है, हमारे शरीर में, हमारे मन में और भी बहुत सारे emotion होते हैं, हम खुशी महसूस करते हैं, हम गुस्ता महसूस करते हैं, हम depression में आते हैं, sad महसूस करते ह हैं, या और भी बहुत सारे emotions होते हैं, कभी वातसल ले आता है, कभी वीररस आता है, कभी कुछ और होता है, यह सारी चीजें होती हैं, लेकिन यह जो प्रेम वाली भावना हैं, और प्रेम वाली भी नहीं, शुद्ध प्रेम तो फिर भी ठीक है, लेकिन यह जो sexual वाली कोई भी emotion जदी जरूवत से ज़ादा हो जाएगा तो निश्चित रूप से आपको वो किसी ना किसी प्रिकार की शारिरिक और मांसिक बिमारी पैदा करेगा सेक्स से हटके देखिए डर लगना एक स्वाभाविक इमोशन है हर व्यक्ति को डर लगता है अब अगर किसी व्यक्ति को डर इतना जादा हो जाए कि वो उसे कंट्रोल नहीं कर पाई अननैसेसरी में हमेशा डर लग रहा है घर से बाहर निकल रहे हैं डर लग रहा है पश्रुपक्षियों से जान्मलों से डर लग रहा है घर से बाहर निकलते हैं कोई कुटा दिखाई देता है तो पहला थोट आता है कि इस कुटा हमें काट लेगा रास्ते में कोई गाय दिखाई देती है इस पुर्ब टो पहला थोट आता है कि यह को ब सर्बैब कर देगा पर अगर किसी विक्ति भाइबे को सभाविक से ढर सॉच रहे एक। तो ultimately क्या होगा, वो इसको बीमार कर देगा, शारिरिक रूप से भी, मांसिक रूप से भी, दौनों तरीके से व्यक्ति बीमार हो जाएगा, इसी प्रकार से हसना एक एमोशन है, खुश रहना, अब कोई व्यक्ति यदि बिना मतलब कि हमेशा ही हसता रहे, हट से जादा हसी आ मस्त है, कोई टेंशन नहीं है, अगर कोई व्यक्ति इस हद तक टेंशन फ्री हो जाए, वही हमको तो कोई टेंशन ही नहीं है, हम तो मस्त हैं बुलकुल, तो सुनने में बड़ा अच्छा लगीगा, लेकर ultimately वो अपनी लाइफ में कुछ भी सक्सेस गेन नहीं कर पाएंगे financially रूप से भी ultimately broke हो जाएंगे, emotional रूप में भी, ultimately उनको कही न कहीं loss होगा, क्योंकि अगर आप हद से जादा मस्ती में हो, आप किसी के दुख को नहीं समझ रहे हो, आप किसी भी चीज को problem को seriously नहीं ले रहे हो, उसके answer सोचने का प्रयास नहीं कर रहे हो, तो ultimately आपके जो relation ह होते हैं, वो कहीं न कहीं break हो जाते हैं, ठीक उसी प्रकार से, जैसे मैंने दो emotion का example दिया, ठीक उसी प्रकार से, sexual energy भी emotion है, यदि कोई व्यक्ति हद से जादा sex के बारे में सोचता है, अपनी बाकी सारी life की जो चीजें होती हैं, उनको back foot में लेके चलते हो, लेकिन आपके दिमाग में continuously sex के thought आ रहे हैं, तो ये निश्चित रूप से आपको बीमार करते हैं, अब ये दोनों प्रकार से हो सकता है, कुछ लोग ऐसे होंगे, जिन्होंने पहले excessive sex या masturbation किया, अब उनको sexual problem हो रहे हैं, जिसके लिए ओ डॉक्टर के पास में आये हैं, कई लोग ऐसे इस प्रकार से excessive masturbation या excessive sex कर रहे होते हैं, दोनों ही व्यक्ति अपने आपको problem में डाल रहे हैं, यहां मैं इस पेशली बोलूँगी उन लोगों के लिए जिन्होंने पहले sexual, बहुत जादा masturbation वगएरा किया, लेकिन वर्तमान समय में उनको problem हो गई है, erectile dysfunction या कुछ भी और, किसी भी इस प्रकार की, कई patient में पास appointment book करते हैं, 18-20 साल की age के हैं, 18 साल के हैं, 20 साल के हैं, 20 साल के हैं, और जब वो अपना website पर form भरते हैं, तो उसमें दुनिया भर की चीज़ा लिखी रहते हैं, कि मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया, मेरा ये हो गया, मेरा वो गया, कि टाइम आपकी जिन्दगी का peak time होता है, वैसे तो जिन्दगी में restart आप कभी भी कर सकते हो, 60 साल में भी लोग स्टार्ट आप खोज लेते हैं, 60 साल में भी लोग पढ़ाईयां करते हैं, 40 साल में लोग वापिस college join करते हैं, लेकिन मानना तो पढ़ेगा कि ये सब exception होता ह जन्रली आपकी life का peak time होता है वो 18 से लेके 24-25 साल तक होता है, इस जिन्दगी को, इस time period को यदि आपने productive कामों में use कर लिया, तब आपकी life सही रास्ती पर चली जाती है, अब ये जो time है अगर इस समय पर आपकी द्वाग में हस्यादा sexual thought है, कि आप में को morning erection नहीं आ रहा या मैं जल्दे discharge हो जाता हूँ, तो ultimately आप क्या करोगे, आप अपनी life को spoil कर दोगे, तो वो सारे लोग जिनको इस परिकार से problem है, please life में थोड़ा सा ना relax हो जाओ, ये एक part है, ठीक है, sex वाली जो चीज़े हैं वो एक part है, अपना focus अपने carrier के उपर रखिए, पढ़ाई के fitness के उपर रखिए, सही सोर्स से सही sex education लेने का प्रयास करिए, अपनी personality को improve करिए, हर समय, हर समय, बार बार, केवल और केवल यही सोचते रहना कि आपको sexual problem है, आपको sexual problem है, आपको sexual problem है, ये ultimately आपकी problem को बढ़ाएगा, और बढ़ने के साथ साथ में और बहुत सारी दूसरी problem को साथ में पैदा कर देगा, ultimately आपको पूरी तरीके से आपकी life spoil हो जाए, क्योंकि एक तो आपने अपना time waste कर दी, अपनी energy waste कर दी, जिस समय को आप अपनी पढ़ाई में लगा सकते थे, जिस समय को आप अपने career को जादा अच्छा बनाने में लगा सकते थे, जिस समय को आपने केवल morning erection नहीं आ रहे, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो पाता वैसा नहीं हो पाता जल्दी डिस्चार्ज भी आता, nightfall हो जाता है, ये फालतो के topic के उपर लगा दिया, मैं ये नहीं भोल रहे हो कि ये सब गलत है, ये भी health problem है, लेकिन ये जो health problem है ये sexual से related है और ये आपकी life का बहुत ही छोटा हिस्सा है और बहुत ही normal हिस्सा है इसके उपर आप अपनी life को पूरा center करके मत रखिये अपनी बाकी सारी चीजों के उपर ध्यान दीजे बाकी सारी चीजे सुधरेंगी तो ये problem भी अपने आप सुधर जाएगी लेकिन पूरा focus केवल और केवल sexual topic के उपर रखने की जरूरत नहीं है ये हमेशा धिहान रखिये चलो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही I hope आपको कुछ तो थोड़ा से advice मिली होगी कुछ ब्लोगों की problem थोड़ी से solve होई होगी वीडियो अच्छा लगा तो please comment करके जरूरू बताएग हैं तो प्लीज महाँ पर भी आप comment करते रहें तो मुझे बैतर लगे का बहुत अच्छा लगेगा मैं एक एक मिनट में कुछ topic share करने की कोशिश कर रहे हूं Instagram और Facebook दौनों ही active है उनके दौनों की link मैंने description में दे दी है तो ये चलो बाई-बाई-थैंक यू हुआ है